अगर आप मेरे चैनल पर नुए हैं तो मेरे चैनल को सब्स्राइब करें एंड ही दे बैल इकन तो चले अपने टॉपिक तरफ चलते हैं मेरे स्बस्राइब करना फ्रंटेटम नहीं होता is क्यों थीडिटम में दिट्वरिशेट करना नहीं हुथ लिए तो यह अंटीरे अब्रोमिनल वॉल की जो कवरिंग होती है इसको मीजो थीलियम और जो इदर साथ में कनेक्टिव टीशु पढ़ा होता है इसको बोलते हैं मीजन काइम मीजन काइम दोनों मिलके एक स्वेलिंग बनाते हैं लोगी टुटनल स्वेलिंग जिसको हम बोलत जिनको कहते हैं गोनेडल कोड्स अब देखें आउटर साइड पर कोड्स इनर साइप यह मैडियूला और इसके अंदर ना पॉर्ट बना स्टार्ट हो जाती है यह पिंक कलर में देख रहे हैं जब इक उनक्रीज होती है साइज में और नमर में तो इसके अंदर इसके फ़र्मेशन देखने के लिए हमें डिवेल्पमेंट पीटेस में फॉर्थ वीक में आना होगा यह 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 यॉक्स है का दॉर्सल पार्ट है यह वेंडल पार्ट है तो यॉक्स हैक जो अंड़ोडर्म है वहां से कुछ रजीज हों की नहीं प्राइमोडिल जंशिव तो यह यहां से आके इसके dorsal part में आजाएगी फिर folding हो जाएगी और dorsal part incorporate हो जाएगा embryo के अंदर यही yellow color का part dorsal part है और इसी पार्ट ने हमारे पास GIT बन वान लिया है देखें यह हमारे पास yellow color में GIT बन गए यह hindgut है और यह hindgut है और यह posterior abdominal wall के साथ एक structure से connected है जिसको हम कहते हैं मिजेंटरी ओफ दा हाइंडगट है और इसी हमारे पास primordial germ cells से यहां से हमारे पास release होंगे और मिजेंटरी से बज़र के इंदर एंटर हो जाएंगे और रिच के अंदर हमारे पास गॉनेटल कोर्ट बनी थी तो यह primordial germ cells इनके अदर आके corporate हो जाएंगे अब यह अब इसी हमारे पास पॉलिकलर सेल्स जो फॉलिकल होगा हमारे पास वोवन वाएंगे अब सेक्स डिर्मिनेशन होती कैसे हैं अगर हमारे पास excess chromosome है तो यह जो मारे पास गॉनेटल रिच बना था इसका तो अगर एक्स वाइक्स रिच्रेश रिच्रेश हो जाएंगा और तेस्टीज मेडियूला से बनेगी बेसकिली एक थी जिसने एक प्रोटीन प्रोड्यूस करानी थी इसे करते हैं तेस्टीज डेटर्माइनिंग फेक्टर नहीं तो इस चीजों को रेगूलेट किया किया कि seminephroze जो हमारे पास gonadal coches बने थी उनको seminephroze stribule के अंदर convert किया और 1 seminephroze stribule लार्झोर वोके muduler के वे बॉर्श के हा रही थी और अश्रॉसमॉसिस कर रही थी अब इस बात को हम बुदेश कि पर तेकों हमारे पास जो testis determining factor produced था sri y gene नी जैंँ धेएं कोथ पर इस ने पर भाओ नो कि चोंड़नेंगा और उसको एक्चेंट करवांगा मेडीला में वह ब्रांचिंग करेंगे अधायों करने के लिए झाला में यहह मारे पास कोट्स टेंप तो इसको अधे हैं और इसको extend करवाया में अब्रांची को रेनेस तरस मॉस करके एक नेटवर्क बनाते जिसको हम कहते है रेटे टेस्टेस और इसके इलावा इसकी जो ऑटर कवरिंग है वह एक थिक कवरिंग बनेगे जिसको हम कहते है तुनिका अल्बूजीनिया और जो हमारा पास टेस्टेस्ट वह posterior brumnal wall के साथ एक misentriset है तो समीनेफरस quarts था वह अब सेमीनेफरस tubules, tubuli, रेक्ती यह स्ट्रेट तुनिका रेक्ती रेक्ती उर एक network में इसको कहते है रेतेस्टीस, समीनेफरस quarts रेक्ती हैं सेमीनेफरस tubules, tubuli रेक्ती और रेतेस्टीस के लिए तो अब हम यह देखते ह इसमे स्टिश्ञ नहीं होता हैं में सेजलों स्कुर्टेशर पूलूर। यहां इसका है लग मैटोगोंि हैं निभी और निय्टम कीया möglich सेल्स सपोर्टिंग सेल्स होते हैं इन्होंने रिलीस करना होता है एंटी मुलेरियन हॉर्मून ने परमीजोनेफिक ड़क्ट की फॉर्मेशन को डिजनरेड करवाना होता है जो के फॉर्म होती है फॉर दिवेलप्मेंट ऑफ यूट्राइन ट्यू के लिए और यूट्रस बन में परमीजोनेफिक ड़क्ट होती है तो सर्टोली सेल्स एंटी मुलेरियन हॉर्मून रिलीस करते हैं और उसने उनकी फॉर्मेशन को रोकना होता है यह देखे हैं यह यह ट्राइन ट्यूब और यूट्रस मनाना था फीमेल में तो इसके बाद उसके बाद हम यह देखते ह इसने कंटिन्यू करना था अदक्ट ओफ एपिदिक अब देखते हैं यह जो रडर टेस्टेस हैं इसके ड्रेनेज कैसे होती है इसके इसके अब इंगारे बाद यजो पास जो परमीजोनेफिक ड़क्त ही बां पर्मिजोनेफिक देखे थीर पैसे इंगे इंगें लिल्वे तो इसमें अम जो रेड़ी टेस्टीस थे यह तो हमारे पास कंप्रीट किड़नी है यह उसका सेक्शिन किया हुए यह रेटर टेस्टीस इस ट्यूप के साथ कनेक्शन शो करती है थ्रूद त्रूद इस स्ट्रॉक्चर इसको हम बोलते हैं इफ्रेंट ड्क्ट्यूज और यह टेस्ट डिटर्माइनिंग फेक्टर फीमेल में अपसंट होता है जिसकी विज़से हमारे पास सेमिनेफ्रेस ट्यूज नहीं बन पाते हैं और यह जो गॉनेटर डक्स होती हैं यह मेडियूला की तरफ नहीं जाती और वहां पर ब्रांचिंग नहीं करती हैं यह कॉर्टेक द्यूज जाती है जब यही जैनिटर गॉनेटर एंपास जैसे यह इनलार्ज होंगे तो इसकल प्राइमोडिल जब्स इसके इक आनेटर हो जाएंगे लेकिन यह जो गॉनेटर डक्स हैं यह हमारे पास बनेगी तो सही लेकिन बाद में यह ब्रेक हो जाएंगी और प्राइमोडियल फॉलिकल के इंदर हमारे पास इनर साइड पे वह गोनियम होता है और और आउटर साइड पे फॉलिकुलर सेल्स होते हैं और इसके आउटर साइड पे एक तिन फिपर स्केपसुल बनता है जिसको हम कहते हैं तियूरेकल अबुजीनिया मेल्स में बहुत थीक होता है लेकिन फीमेल में बहुत ही थीन होता है और और यह स्ट्रक्चर से से स्पेंड़ होती है और इसको कहते है मिजेंट्री आज की यूडियो में बच इतना ही अलाप्षिस